आप अपने राशि से कैसे जानें कि हमारे मकान बनने का उम्र क्या होना चाहिए और किस उम्र में हमारा मकान बनेगा। दोस्तों, आज हम इसके बारे में बात करेंगे और आप इसे अच्छे से समझना और मकान नहीं बन रहा है तो उसका कारण क्या है और कौन से उपाय करने के बाद मकान निश्चित रूप से बनेगा, इसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम मेष राशि की बात करते हैं। तो मेष राशि पहले हम ये आपको बता देते हैं कि मेष राशि जो है इसके मालिक कौन-कौन से हैं और मालिक के बाद हमने ये टोटल जो है मासिक पत्रिका से निकाला है। तो मेष जो है इसके जो मालिक हैं वो होते हैं कौन से, तो मंगलदेव। अब मंगलदेव जो है किसी भी आदमी को आ, मकान का मकान कब देते हैं, तो ये 28 से लेकर 36 साल के वर्ष के बीच में किसी भी व्यक्ति को मकान दे देते हैं। वृष राशि यानी कि शुक्र, ये दोस्तों मकान देते हैं लेकिन बहुत अच्छा मकान देते हैं, मतलब कि रहने लायक नहीं, बहुत अच्छा मकान देते हैं, लेकिन इनका जो भाग उदय होता है वो ही लेट से होता है। तो ऐसे जातक को जो है 34 साल से लेके 40 वर्ष के उम्र में ही मकान मिलता है। अब हम बात करते हैं मिथुन राशि की, तो इसके मालिक बुध होते हैं। ये आदमी को बहुत जल्दी मकान देते हैं, 22 से 23 वर्ष के बीच में ये मकान आपको दे देते हैं। अब हम बात करते हैं कि सिंह राशि, तो सिंह राशि अगर आपका है तो इसके जो मालिक होंगे वो सूर्य देव होंगे। और ये सॉरी सिंह राशि के कर्क की पहले हम बात करते हैं। कर्क राशि के जो मालिक होते हैं वो चंद्रमा होते हैं और ये किसी भी आदमी को 30 साल से लेकर 38 साल में वर्ष में मकान देते हैं। आगे हम बात करते हैं सिंह राशि की, तो सिंह राशि के जो स्वामी होते हैं वो सूर्यदेव होते हैं और ये भी बहुत जल्दी लेकर देते हैं, यानी कि 34 साल से लेकर इनको 40 साल के वर्ष वर्ष के बीच में इनको मकान लेकर दे सकते हैं। उसके बाद कन्या की बात आती है, तो इसके जो मालिक होते हैं ये बुध होते हैं और ये भी आदमी को 24 से लेकर 38 वर्ष के उम्र में मकान दे देते हैं। तुला राशि की बात करते हैं तो इसके मालिक जो होते हैं वो शुक्र होते हैं और ये आदमी को देते हैं 28 से लेकर 38 वर्ष तक में मकान। वृश्चिक राशि के मालिक मंगल होते हैं और ये 30 से लेकर 38 वर्ष के उम्र तक में मकान लेकर दे देते हैं। धनु जो है, धनु के मालिक बृहस्पति होते हैं और ये किसी भी जातक को 32 से लेकर 42 वर्ष तक में आ, उनको मकान देते हैं। अब हम बात करते हैं मकर की, तो मकर के जो मालिक होते हैं वो शनि होते हैं। ये देता है अड़तीस साल से लेकर चौवालीस साल तक में ये मकान लेकर देता है। अगर कुंभ की बात करते हैं तो कुंभ भी है तो इसका 36 से लेकर 45 वर्ष तक में इनको मकान मिलता है और इसके मालिक शनि होते हैं। अब हम बात कर लेते हैं बृहस्पति की, तो बृहस्पति जो है इनका भी जो होता है माल, मीन के मालिक बृहस्पति होते हैं और इनका उम्र जो है ये 40 साल से लेकर 48 साल के बीच में ये आदमी को मकान लेकर देते हैं। दोस्तों अगर इसके बीच तक में अगर आपको मकान नहीं मिला है तो आप अपने कुंडली में कुंडली लो, आपका जो कुंडली चार्ट होता है उस कुंडली चार्ट को ले लो, लग्न चार्ट ऐसा बना होगा आपका। अब ऐसा लग्न चार्ट बना होगा। अब इसमें देखो कि इस घर में क्या है, कौन सा नंबर है और इस घर में नंबर कौन सा है और उस पर कौन कौन से ग्रह बैठे होते हैं। मकान के लिए जो होते हैं मंगल, शनि, शुक्र और सूर्य। अगर ये आपकी कुंडली में इनका प्लेसमेंट अच्छा होगा, अगर धनेश होंगे, लाभेश में बैठे होंगे, तो आपको इस उम्र में जरूर मकान मिल गया होगा। अगर नहीं मिला है तो आप इसका जाप कर सकते हैं। सबसे पहले तो आप अपना कुंडली किसी एस्ट्रोलॉजर से दिखाएं जो सही एस्ट्रोलॉजर होगा। उसके बाद आप निर्णय लें कि इसमें कौन से ग्रह कमजोर है जिसके कारण हमें मकान नहीं बन पा रहा है या मकान नहीं ले पा रहे हैं। बहुत से आदमी ऐसी होते पैसा होने के बाद भी मकान नहीं ले पाते हैं, तो उस चीज को एक्टिव करें, उसके बाद भी मकान आपको मिल पाएगा। दोस्तों हम ये कमेंट सपोर्ट के लिए बनाए हैं। हमारे पास जो कमेंट आता है उस कमेंट सपोर्ट के लिए कि आप राशि से देखकर आप पता लगा लें, लेकिन एक्चुअल के लिए आपको कहीं ना कहीं कुंडली दिखाना ही पड़ेगा, तभी पता लग सकता है। हम मिलते हैं नए वीडियो में। आपके पास में जो भी सवाल है आप पूछ सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को दबा लो। धन्यवाद।
क्या आप कर्म करके थक चुके हैं या बुरी से बुरी समस्या में फंसे हुए हैं? जिंदगी की हर समस्या के समाधान के लिए हमारे पंडित जी आपके साथ हैं। अगर आपको अपनी कुंडली, हैंड एनालिसिस या वास्तु की कोई भी समस्या है तो आप कॉल कर सकते हैं। आपसे ली गई राशि हम गरीबों की मदद के लिए आपके सामने लगाते हैं, जो कि चैनल में आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।